हमारा संविधान व्यक्ति की गरिमा की बात करता है, पद की गरिमा की बात नहीं करता। संविधान में कहीं पद की गरिमा की बात नहीं की गई है, पद के दायित्व की बात की गई है। लेकिन नेताओं ने, अफसरों ने, मीडिया वालों ने मिलकर के हमारे महान संविधान को उल्टा कर दिया है और जो गरिमा व्यक्ति की है उसको पद की बताकर पद पर बैठे व्यक्ति को सबसे ताकतवर बताने, बनाने की कोशिश की जा रही है। इससे लोकतंत्र कमजोर हो रहा है, इससे संविधान कमजोर हो रहा है और इस सदियों से चली आ रही कुप्रथा है जिसको संविधान खत्म कर रहा था, लेकिन ये लोग चलाए चले जा रहे हैं। आप देखते होंगे कि गरीब को, मजदूर को, ठेला चलाने वाले को कोई कार वाला, कोई बाइक वाला डांट के बात करता है, गाली गलौज की भाषा में बात करता है। दोस्तों, मैं क्यों कहता हूं कि इस संविधान को लागू कर दिया जाए तो देश सोने की चिड़िया बन जाएगा। फिर किसी मजदूर को काम कराने वाला डांटेगा नहीं, गाली नहीं देगा। दुकानों पर काम करने वाले मजदूरों को कोई अपशब्द नहीं बकेगा। चाय देने वाले, रेस्तरां पर काम करने वाले, परोसने वाले लोगों को लोग गाली गलौज से बात नहीं करेंगे। सड़क पर मजदूरी करने वाले व्यक्ति को या कहीं भी जो कमजोर व्यक्ति है, जैसे आप सिपाही हैं तो कोई दरोगा है, कोई दरोगा है तो कोई एसपी है, ये जो ऊपर नीचे वाले के साथ जलालत का व्यवहार करते हैं वो नहीं करेंगे, क्योंकि इन सब पर हमारे देश का संविधान रोक लगाता है। ये वो कुप्रथा है जो राजशाही से चली आ रही है, जिसमें ऊपर वाला अपने नीचे वाले को गाली देकर बात करता है और अगर नीचे वाला कुछ कहता है तो कहता है कि मैं इस पद पर हूं, मेरे पद का महत्व समझो। संविधान के बाद किसी का कोई पद नहीं है, दायित्व है। यानी पद आज जो है वो दायित्व है, वो तुम्हारी जिम्मेदारी है। नीचे वाला व्यक्ति तुमसे ज्यादा सवाल करेगा अगर तुम उससे बड़े पद पर हो तब। इसलिए हे भाइयों, हे दोस्तों, आप सबसे मेरी पुकार है कि भारत के संविधान में व्यक्ति की गरिमा की बात की गई है, इसको महसूस करिए। यह किसी पद की गरिमा नहीं है, किसी जाति की गरिमा नहीं है, किसी धर्म की गरिमा नहीं है, बल्कि हर एक व्यक्ति के इज्जत की बात की गई है। गरिमा का मतलब इज्जत, प्रतिष्ठा। हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अक्सर बात होती है पद की गरिमा। जैसे अपने देश में उपराष्ट्रपति जी की मिमिक्री कर दी गई तो मीडिया का भोंपू बजने लगा कि उपराष्ट्रपति पद की गरिमा का ख्याल नहीं रखा गया, पद की गरिमा का अपमान हो गया। ऐसे ही अगर कहीं कोई दरोगा किसी कमजोर को डांट रहा होता है और बीच में कोई बोलता है तो कहा जाता है कि दरोगा के पद की गरिमा है, कलेक्टर के पद की गरिमा है, प्रधानमंत्री के पद की गरिमा है, सांसद, विधायक, सबके पद की गरिमा है। तो ये गरिमा पद की है कि पद पर बैठे व्यक्ति की है? दोस्तों, गरिमा के बहाने से पद की हनक पैदा करके पद पर बैठा व्यक्ति शक्ति का दुरुपयोग करता है, क्योंकि हमारा संविधान व्यक्ति की गरिमा की बात करता है, पद की गरिमा की बात नहीं करता। हमारे भारत के महान संविधान की प्रस्तावना में लिखा हुआ है, यह जानना हमारे भारत के लोगों के लिए बहुत जरूरी है कि देखिए दोस्तों, ये भारत के संविधान की उद्देशिका है, इसमें लिखा हुआ है, उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए, यानी व्यक्ति की गरिमा बढ़ाने के लिए संविधान बनाया गया है। अंग्रेजी में देखते हैं, fraternity assuring the dignity of the individual, assuring the dignity of the individual, यानी कि व्यक्ति की गरिमा की बात की गई है। संविधान में कहीं पद की गरिमा की बात नहीं की गई है, पद के दायित्व की बात की गई है। लेकिन नेताओं ने, अफसरों ने, मीडिया वालों ने मिलकर के हमारे महान संविधान को उल्टा कर दिया है और जो गरिमा व्यक्ति की है उसको पद की बताकर पद पर बैठे व्यक्ति को सबसे ताकतवर बनाने की कोशिश की जा रही है। इससे लोकतंत्र कमजोर हो रहा है, इससे संविधान कमजोर हो रहा है और इस सदियों से चली आ रही कुप्रथा है जिसको संविधान खत्म कर रहा था, लेकिन ये लोग चलाए चले जा रहे हैं। सदियों से चली आ रही कुप्रथा क्या है दोस्तों? आप देखते होंगे कि गरीब को, मजदूर को, ठेला चलाने वाले को कोई कार वाला, कोई बाइक वाला डांट के बात करता है, गाली गलौज की भाषा में बात करता है। अभी आपने देखा एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें एक टीटी एक मजदूर टाइप के व्यक्ति से, मजदूर टाइप क्यों कह रहा हूं क्योंकि उसकी वेशभूषा से वो व्यक्ति मजदूर जैसा दिख रहा था, गाली गलौज कर रहा था, उसको मार पीट रहा था, उसको थप्पड़ मार रहा था। किस आधार पर कि ये टिकट नहीं लिया है। अगर वो टिकट नहीं भी लिया है तो व्यक्ति की गरिमा के अनुसार कानूनी कार्रवाई आप करेंगे, न कि उसकी मां बहन को गाली देंगे, न कि उसको थप्पड़ मारेंगे। क्योंकि हमारे देश के कानून में चाहे अपराध कोई भी हो, किसी को थप्पड़ मारने की सजा तो कहीं लिखी ही नहीं है। यानी वो टीटी जो कर रहा था वो पद की हनक में व्यक्ति की गरिमा को तार तार कर रहा था, एक आम आदमी की इज्जत को तार तार कर रहा था, जिसको बढ़ाने की पुकार हमारा भारत का महान संविधान करता है। दोस्तों, मैं क्यों कहता हूं कि इस संविधान को लागू कर दिया जाए तो देश सोने की चिड़िया बन जाएगा। फिर किसी मजदूर को काम कराने वाला डांटेगा नहीं, गाली नहीं देगा। दुकानों पर काम करने वाले मजदूरों को कोई अपशब्द नहीं बकेगा। चाय देने वाले, रेस्तरां पर काम करने वाले, परोसने वाले लोगों को लोग गाली गलौज से बात नहीं करेंगे। सड़क पर मजदूरी करने वाले व्यक्ति को या कहीं भी जो कमजोर व्यक्ति है, जैसे आप सिपाही हैं तो कोई दरोगा है, कोई दरोगा है तो कोई एसपी है, ये जो ऊपर नीचे वाले के साथ जलालत का व्यवहार करते हो नहीं करेंगे, क्योंकि इन सब पर हमारे देश का संविधान रोक लगाता है। ये वो कुप्रथा है जो राजशाही से चली आ रही है, जिसमें ऊपर वाला अपने नीचे वाले को गाली देकर बात करता है और अगर नीचे वाला कुछ कहता है तो कहता है कि मैं इस पद पर हूं, मेरे पद का महत्व समझो।
संविधान के बाद किसी का कोई पद नहीं है, दायित्व है। यानी पद आज जो है वो दायित्व है, वो तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। नीचे वाला व्यक्ति तुमसे ज़्यादा सवाल करेगा अगर तुम उससे बड़े पद पर हो तब। इसलिए दोस्तों, आप सबसे मेरी पुकार है कि भारत के संविधान में व्यक्ति की गरिमा की बात की गई है, इसको महसूस करिए। यह किसी पद की गरिमा नहीं है, किसी जाति की गरिमा नहीं है, किसी धर्म की गरिमा नहीं है, बल्कि हर एक व्यक्ति के इज़्ज़त की बात की गई है। गरिमा का मतलब इज़्ज़त, प्रतिष्ठा। मैं आपको बताऊँ दोस्तों, यूरोप के देशों में कोई कार का मालिक अपने ड्राइवर के साथ अभद्र व्यवहार नहीं कर सकता, यहाँ तक कि उसको नीची निगाह से देख भी नहीं सकता, क्योंकि वो अपना काम कर रहा है, तुम अपना काम कर रहे हो, वो अपने काम का सैलरी ले रहा, तुम अपने काम की सैलरी ले रहे हो। तो इसी नाते व्यक्ति की गरिमा की जब हम बात कर देंगे तो चाहे कोई कमाने में अमीर हो या गरीब, लेकिन जीवन में हर कोई बराबर दिखेगा, क्योंकि सुकून सबके पास होगा, इज़्ज़त की रोटी खाएगा। रोटी जो गरीब कमा के लाएगा वो भी इज़्ज़त से लाएगा और इज़्ज़त से खा लेगा। आप देखिए, अपने देश में जो पद की गरिमा का ढोल चल रहा है, उसी की देन है कि जिसके नातेदार, रिश्तेदार या जो खुद पदों पर बैठे हैं, वो चार गुना भी कर लेते हैं तो भी वो सुरक्षित होते हैं। और जो कमजोर आदमी है उस पर अगर कोई गलत इल्जाम भी लग गया तो भी पुलिस उसको पीट करके बात करती है, गाली गलौज देकर बात करती है और उसके बच्चों को, उसके परिवार वालों को भी अपशब्द बकती है। इसलिए अब एक कानून बनाने की मांग होनी चाहिए कि कोई भी व्यक्ति अपने से नीचे वाले के साथ गाली गलौज की भाषा में अगर बात किया, थप्पड़ मारा, तो यह संगीन जुर्म होना चाहिए। यह उसी तरह से अपराध बनाया जाना चाहिए जैसे S C S T act हमने बनाया और उसमें हमने बनाया कि अगर कोई ऊंची जाति वाला, अगर कोई ओबीसी या जनरल कैटेगरी का व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को उसके एससी या एसटी समुदाय का होने के नाते गाली बकता है, अपमान करता है, मारता पीटता है, जलील करता है, तो इसको अब अनुसूचित जात जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में संगीन अपराध घोषित किया गया है। इससे इस तरह के कुकृत्यों पर बहुत सारी रोक लगी है, लेकिन अभी भी ये हो रहे हैं। इसलिए अब एक जरूरत आ गई है कि क्योंकि अब हर जात समुदाय के लोग लगभग हर छोटे काम में हैं, हर कोई व्यक्ति कहीं ना कहीं काम कर रहा है। ऐसे मैं देखता हूं कि शहरों में अपार्टमेंट में जो गार्ड खड़े हैं, अक्सर इनके साथ गाली गलौज होता है और ये गार्ड मोस्टली ऊंची जात से आने वाले लोग हैं। तो मैं कहता हूं कि चाहे किसी भी जात से कोई आने वाला हो, जब हमारा संविधान व्यक्ति की गरिमा की बात कर रहा है तो कोई भी व्यक्ति जो किसी व्यक्ति की गरिमा के साथ खिलवाड़ करे, यानी उसके साथ अपशब्द की भाषा में बात करे, उसे जलील करे, उसे थप्पड़ मारे, उसे नीचा दिखाए, तो उसे संगीन अपराध घोषित किया जाना चाहिए। इस पर हम आप सबका कमेंट चाहेंगे और मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को आप इतना शेयर करिए कि हर गरीब आदमी, हर वह व्यक्ति जिसको उससे ऊपर वाले ने अपमानित किया है, सताया है, वहां तक वो बात पहुंचे, ताकि देश में एक नई मांग उठे जो सबको जोड़ने वाली हो, जो सभी प्रकार के गरीबों को, कमजोरों को, जिनकी आवाज़ दबा दी जाती है, कुचल दी जाती है, उनको ऊपर उठाने वाली हो। जब कभी कोई गरीब थाने पर जाता है उसको भगा दिया जाता है, बहुत बुरी तरह वहां सिपाही डांट कर भगाता है। कोई ट्रक ड्राइवर अगर ड्राइविंग कर रहा होता है, वहां उसको ट्रैफिक इंस्पेक्टर गाली देकर बात करता है। इन सबको रोकने के लिए एक कानून की सख्त जरूरत है, व्यक्ति की गरिमा के संरक्षण का कानून। और यदि कोई व्यक्ति अपने से कमजोर व्यक्ति की गरिमा का हनन करेगा तो उसे सजा दी जाएगी। आप ये भी कह सकते हैं कि नीचे वाला ऊपर वाले का भी हनन नहीं करेगा। अभी नहीं, नीचे वाला ऊपर वाले का हनन कर ही नहीं सकता, उसकी हिम्मत नहीं पड़ेगी। ऊपर वाला व्यक्ति अगर नीचे वाले व्यक्ति की गरिमा का हनन करेगा तो इसको सख्त अपराध बनाया जाए। एक ऐसी मांग मैं कर रहा हूं। इसलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को खूब लाइक करिए, खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि व्यक्ति की गरिमा का मुद्दा भारत के समाज में उठे और इस पर लोग चिंतन करना शुरू करें। कुछ ही दिनों के भीतर सरकार तक इस बात का इतना दबाव बनाया जाएगा कि सरकार चाहे किसी की हो, एक धारा इस तरह की बनेगी जो इस प्रकार के अत्याचारों को अपराध घोषित करके दंड का विधान करेगी, जिससे कहीं किसी साइट पर जो दिहाड़ी मजदूर काम करने जाएगा तो उसे यह चिंता नहीं सताएगी कहीं कोई थप्पड़ न मार दे, कहीं कोई गाली देकर न बात कर दे, कहीं कोई उसका सैलरी वेतन रोक करके गाली देकर भगा न दे। ये समस्या खत्म होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। खूब शेयर करिए। धन्यवाद।